नमस्कार मैरी तेशकुमार जिस ट्रेक्टर के इंतजार किसान भाई बड़े बेस्वरी से कर रहे थे आखिरकार यहां ट्रेक्टर आ गया है महेंद्रा 9605-Di-CR-Di तो आगे वीडियो में हम इसके सभी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन अंदर इंजन कमपार्टमेंट और भी आने कुछ चीजों के बारे में बात करेंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं इंटरेक्टर टेक के साथ चेशो पत्पे नहीं में कुछ इस तरह से कीट देखने को मिल जाते हैं इससे आप इसके light को on कर सकते हैं और इस वाले button से इसके light बंद हो जाएंगे और इससे आप इसके parking light को on off कर सकते हैं और रात में अगर ट्रेक्टर को आप खेत पर कहीं भी खड़े किया है तो इसकी मदब से आप इसे बड़ असानी से ढूंद सकते हैं इसमें वही चैरी रेट कलर के साथ में बॉनर देखने को मिल जाता है जो की काफी खुबसूरत दिखाई देता है और यहां पर महंदरा का बैचिन देखने को मिल जाएगा और यह 9655 डियाई और आपको सभी तरह इस प्रकार से ग्रील देखने को मिल जाते हैं और यही सब ग्रील के जैसे इसके अंदर एयर का स्रेक्टर काफी तरीके से हो पाता है जिसको जैसे यह ट्रेक्टर बिना गर्म हुए लंबे समय तक बड़ असानी से काम कर सकते हैं और इसमें कुछ इस तरह से ग्रील देखने को मिल जाते हैं जो कि सेफटी गार्ट के रूप में काम करते हैं और यहां पर आपको एक्ष्टर वेट अटेश करने के लिए अर्जमेंट दिया हुआ है इसमें आप 12345678 आट वेट लगा सकते ह वेट है यह 27 kg का दिया हुआ है और इसके बनेट को ओपन करने के लिए यहां पर लिवर मिल जाएगा और यहां कुछ इस प्रकार से बड़ा असानी से ओपन हो जाता है और इसको ओपन किये होने के लिए अंदर में दो गैस रोड लगा कर दिये हुए हैं के गैस रोड को आ लग से देखने को मिल जाएगा और इसमें टर्बो चार्जर भी लगाया हुआ है जो की काफी बड़ा चेंज इसमें किया गया है इन सभी चीजों के बार में हम आगे वीडियो में बात करते चलेंगे यहां पर डिजी सेंस का इस्टिकर दिया गया और यहां पर डबल पी और यह वार्निंग का इस्टिकर मिल जाएगा अगर आप में से किनी को यह डबल पी का मतलब पता हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं चली सुरुआत करते इसके इंजन से इसमें कॉमर रिल डारेक्ट इंजक्शन सिस्टम के साथ में फोर सिलेंडर इंजन दिया हुआ है जो की EGR के साथ में आते है और इसके साथ ही इसमें टर्बो चार्जर भी दिया हुआ है और यहां पर आप ये सभी नोजल को देख सकते हैं इसमें 1,2,3,4,5,6,6 नोजल लगे हुए हैं जिसमें से जो चार हैं सामने के दो और ये पीछे के दो ये सिलिंडर के लिए है और यह जो दो नोजल है यहां पर आप यह देख सकते हैं यह पाइप्लाइन यह प्रेसर पॉम्प में आया हुआ है जो कि यहां पर गेर के माध्यम से अपरेट होते हैं और यहां पर सभी चीज कपलर वगएरे लगे हुए है जो कि इसे बैटरी से कनेट किया और इसके साथ ही अभी आपको कम बिलेगा और इसमें आपको तीन मोड दिये हुए जिसके मदद से आप अपने जरुवत के हिसाब से इस्ट्रेक्टर के पावर को यूज कर सकते हैं और अपना डिजल काफी हद तक बचा सकते हैं उसे हम आगे वीडियो में दिखाएंगे और चलता है इस में खास बात यहां कि माल लोगर इसके दौशेंडर में डिएल सप्लाई नई भी हो रहा हुए उस कंडिसन में भी ट्रेक्टर स्थ हो जाता है अला कि आपको ऐसा करके नहीं चलाना है फिर भी आपको यह बता देते हैं। क्यूंकि हमने अभी इसका जो कपलर दो नोजल का उसे निकाला था, उसके बाद भी जब ट्रेक्टर इस्टार्ट किया, तब भी ट्रेक्टर इस्टार्ट हो गए, हाला कि जो मालफंक्श्टिन लाइट है, इंस्टूमेंट पे दिया हुआ है, वो जलना इस्टार्ट हो गया था, और लेफ्ट साइड से आप इं हमसी से ठंडा करके यहां से एक इंटेक मैनी फोल्ड में डाल दे जाता है इस गयस का रियूस कर लिया जाता है जिसकी मतर्स से आपको माइलेज में थोड़ा बहुत इंप्रूमेंट मिल जाता है और कुलेंट पाइपन को आप यह देख सकते हैं और यहां से आप इसमें सब् recruit कर सके और हैर फिल्टर से आप पाइपिप्रीन को देख सकते हैं यहां पहलते टर्बो चार्जर में हुआ हसके बाद टर्बो चार्जर इस एयर को कमरिड में सक्करके यहां पाइप्लाइन से निकल जाता है और यह सब चीज बीएस फोर ट्रेक्टर में अलग से नया लगाया गया है ताकि इस से होने वाले पॉलूशन को कम से कम किया सके अब भारत सरकार के नौम के हिसाब से जितने भी पशपन या पशपन से अधीक हेच पी कटीगरी के ट्रेक्टर आएंगे उसमें आपको टर्बो चार्जर जरूर देहने को मिल जाएगा राइट साइट से आप पूरा इसके इंजन ब्लॉक को देख सकते हैं और इक एटलेटिक के नोटर और इंजन हेट के बीच में कुछ इतना गेप रखा हुआ है और य को देख सकते हैं और यह इंज बिच सकते हैं और बन हो जाताहे अगcrowd आपके पास और कभी हो रहा है तो सबसे पहलें आप zeker कप रे nationalism को दो होता है और और बीस और आपको ट्रेक्टर को रिए होने के लिए इसमें बैटरी कनेक्शन है यह हमे viola होना चाहिए बिना power supply के यहां ट्रेक्टर स्टार्ट नहीं रहता है और इस ट्रेक्टर में आपको दो fuel filter दिया हुआ है यह primary और यह secondary diesel filter और आप जब भी BS4 ट्रेक्टर लें तो इस बात का जरूर धिया रखे कि इसमें डलने वारा जो diesel है फुरी तरह से साफ होना चाहिए इस ट्रेक्टर म है वह आपको राइट सेट में देखने को मिल जाएगा जैसे कि यह देख सकते हैं और यह सब जगह पर भी कपलर लगा हुआ है और यह सब वायरिंग वगर एको देख सकते हैं काफी अच्छे तरीके से इस बार वायरिंग करके इसमें दिया गया है तो BS4 ट्रेक्टर में आ आपको बता कर आपकी सहता करता है और आप समय समय पर इसका साफ सफ़ाई बड़ाहसाई से कर पाएंगे और इसमें कूलन्टिजर वायर के सांथ और इसके लिए गया है इसके रिडिटर में आपको एक्स्टर प्रोटेक्शन के लिए इनेट लगा कर भी दिया गया है जिससे जो बड़े-बड़े कचड़ और भूसे बगर होते हैं डारेक्ट इसमें ना फसे और आपका रिडिटर चोक नहों और लंबे समय तक आप बड़े सानी से कर सका है प्लास्टिक का डाप रिडिटर मेट्स करने अबड्र कर सकते हैं और इसमें को घप कर चाहिं से काफी जबरदस्ट मिल जाता है और डबल एक्टिंग होने का यह फायदा होता है कि इस टैप के पंप को आप सिंगल उंगली से भी ऑपरेट कर सकते हैं और इस प्रकार का जो पंप होता है वो ट्रेक्टर को कभी एक डारेक्टन में नहीं खीशता है बिल्कुल बराबर चल पाइपलाइन है जो की पीछे हाइड्रोलिक तक गया हुआ है इसमें आपको काफी बड़े साइज में आपको काफी ब्लेर और फिल्ट देने को मिल जाएगा और नीचे से आप पूरे इसके डिजाइन को देख सकते हैं कुछ इस तरह से इसे डिजाइन किया गया है करना पड़ेगा और वही आइल इसका ट्रांस्पिशन इस्टेरिंग और एक्सल और ब्रेक इन सभी में काम आता है पुराने 655 के मुकाबले बी-एस-4 में क्या के चेंज किये हैं उसे आपको एक में बताने कोशिश करते हैं यहां पर फीड़ाड दिया गया है और यह तर्ब बड़ा अपग्रेड है उसके साथ ही बेस पर होने का जासे इसमें इसका पंप जो की सी आइडियाई के साथ में आता है और ऊपर चलके आपको बता देते हैं इसका इंस्टूमेंट ट्लस्टर है यह भी काफी हद तक चेंज किया गया है और यहां पर आपको अलग से मोड भी दे दिया गया है लेप साइड में हमें मेटल का टूल बहा देने को मिल जाएगा पहले वाले नोग शेसो पच्पन की मुकाबले इस ट्रेक्टर में तीन से चार एच्पी बढ़ाया गया है इसका मतलब अब यहां ट्रेक्टर 67 से लेका 68 एच्पी का पावर प्रोडूस करेगा और पहले 250 मिंटर मिटर का टॉर्क प्रोडूस करता था जब इसके एच्पी को बढ़ाया गया है तो जाहिर सी बात है कि टॉर्क को भी थोड़ा बहुत बढ़ाया जाएगा तो इसका मतलब इसमें आपको 250 से अधी टॉर्क देने को मिल जाएगा और आप मैंसे जि कर डिजाइन है इसको भी चेंज किया गया है और इसाइच के ट्रेक्टर में चड़ने के लिए डबल फूट इस्टेप ज़रूरी होता है और आपको दोनों साइड में ये ग्रेब हैंडल देने को मिल जाएगा जिसके मदद से आप इसमें बड़ासानी से चड़ पाएंग यहां से आप इसके इस्टेरिंग वील को देख सकते हैं और इसमें इल्लुमिनेशन लाइट के साथ में आपको कॉमिनेशन स्विच मिल जाएगा है इसी से ही आप इंडिगेटर और सभी प्रका के लाइस और हॉन को कंट्रोल कर सकते हैं और यहां पर आपको शेटल शिफ प्रका करने पर यहां ट्रेक्टर आगे चलेगा और पीछे कर करने पर जिस गेर और जितने भी इस पीड में आप आगे जाते रहेंगे उसी गेर और लगभग उतने पीछे बड़ा सानी से आप आएंगे और यहां से आप इसके इंट्ट्रोटर लिवर जो की काफी और आपको बता दे कि 605 पर में 4-wheel drive वाल अवेरेंट भी आता है और यहाँ पर flywheel का indication दिया हूँ इसका मतलब जब आव इसके clutch pedal पर पैर रखे हुए चलाएंगे उस condition में यह blink करने लग जाता है और इसके diesel में अगर water आ जाता है तो यह वाल light जलने लग जाएगा और यह oil pressure meter, temperature meter और यह radiator चोखोने के condition में high beam और यह air filter के चोखोने कंडिशन में जलता है इसका मतलब इसमें काफी informative instrument cluster दिया गया है एक बार और देख सकते हैं यह सब देहने को इसमें मिल जाएगा और यह चोटास जो MID दिया हुआ है इसमें hour meter fuel gauge और temperature meter सायद इसमें यह speedometer भी दिया गया है क्योंकि यह km per hour में है अगर यह speedometer होगा तो काफी अच्छी चीज है और यहाँ पर PTO का RPM आपको बताते रहता है यह 1994 RPM extended PTO के लिए है और अगर आप इसे 1470 में कर देंगे तो यह economy PTO group में काम करेगा चली इस ट्रेक्टर का सबसे खास चीज आपको द देंगे तो उस condition में यह ट्रेक्टर कम डीजल लेगा और आपको नॉर्मल पावर सप्लाई करेगा और इसे आप नॉर्मल मोड में चलाएंगे तो यह नॉर्मल और जब इससे आप अधिक से अधिक पावर निकालना चाहेंगे उसको पावर में चला सकते हैं आप इस इसका वाशिंग नहीं हुआ है इसलिए काफी गंद है और इसके गार्ड के रूप में यह रबड कर चादर भी लगाया गया है इसमें सस्पेंड़ टाइप ए क्लच पेडल दिये हुए जो की काफी स्मूध होते हैं और इसमें आपको डबल कर देने को मिल जाता है इसके मत बैठने पर आपको कुछ इतना व्यू मिल जाता है लेफ्ट साइब इसके फेंडर को देख सकते हैं काफी लंबा चोड़ा और इस्टाली डिजाइन किया हुआ है इंडिपेंडेंट पीटियो क्लश लिवर इसके पीटियो क्लश लिवर को किस तरह से यहां पर बताया गया आप यहां डेख सकते हैं और यह पारकिंग ब्रेक ऑपरेट करने के यहां पर मेनु लगा कर दिया गया है और इसका इनडिपेंडेंट पारकिंघ लिवर यहां पर देख सकते हैं जो कि बिल्कुल कारों की तरह दिया हुआ है बात करके से गेर्बॉक्स का तो इसमें सब्सक्राइब और इसमें आदुनी जमाने का सिंट्रों में स्टाइब गेर बॉक्स यूस्ट किया हुजी स्वज़ा से इसे आप टॉप गेर से बीना वाज के शिफ्ट कर सकते हैं जो कि आपके अराम को और भी अधिक बढ़ा देता है और इसमें पंदरा फॉर और पंदरा सब्सक्राइब करने के लिए इसमें कंपनी फीटेड ये लिवर दिया हुआ है जो की काफी अच्छी बात है और बिल्कुल सही जगह पर इसे दिया गया है DC और ये पोजिशन कंट्रोल लिवर दोने देशने को मिल जाता है जो की बिल्कुल ये आपके पहुँच में इसे डिजाइन किया गया है और यहाँ पर डिफिरेंशल लाग देशने को भी मिल जाएगा इसकी मदद से आप इसके दोनों वील को लॉक करके एक साथ रोटेट अब भी होगा तो आप हमारे साथ उसका एक्सपरियंस शेर कर सकते हैं पीछे साप इसके पूरू डिजाइन को देख सकते हैं इसमें कुछ इतना फेंडर गया देने को मिल जाते हैं और यहां पर भी आपको एक टूल बॉक्स दिया हुए जो काफी अच्छी बात है और सब्सक्राइब को देख सकते हैं काफी अच्छे तरीके से और बहुंच ही है और यह उपर को देख सकते हैं यहां से आप फिन को निकाल कर इसे इस तरह से पीछे के और फोल्ड भी कर पाएंगे और सभी किसान भाईयों को इस तरह से आरो प्यस अपने ट्रेक्टर में यहां से आप इसके लेबलिंग प्रेट को देख सकते हैं यहां पर इंजन सेरीज नंबर मैक्जीमम पीटियो पावर 59HP और यहां पर आप इसके से को देख सकते हैं 264 ग्राम पर किलोवाट आवर बताया गया है और इसका जो प्लाव लैंप है यह आरो प्यस में ही लोड आता है इस प्रकार का जो एकषब होता है लोड को कभी भी लुट कर द यहां जाता है और लुट्げृ काफी बहुत से माना जाता हैonda इस ट्रेक्टर। पावर का भरपूल इस्तमाल कर सकते हैं बीना किसी टूटफूट टेंशन के बात करें इसके हाइड्रोलिस का तो इसमें 40 विटर प्रतीमिन टॉइल फ्लोरेट के साथ 25 कजी के लिफ्टिंग कैपसिटी दी हुई है और आप इसके लोवर लिंक के डिजाइन को देख सकते हैं किसी भी प्रकार के उपकरण को बड़े असानी से इसमें अटेच कर पाएंगे इसमें 2-point sensing के साथ में automated depth and draft control sensor देने को मिल जाता है बात करें इसके PTO का तो इसमें 59 HP का 66 plan PTO दिये हुए जो कि आता है 540 standard और reverse PTO के साथ में और एक certain RPM चलाने पर यहां economy PTO के रूप में काम कर इसमें multiple holes के साथ में heavy duty hitch दिया गया है तो काफी खुब्सूरत तरीके से इसके back end को design किया हुआ है बात करें इसके tire size का तो इसमें 69 28 के बड़े rear tire देने को मिल जाते हैं और यहां पर आप इसके mad guard के design को देख सकते हैं काफी खुब्सूरत design किया गया है और front tire की बात करें त इसमें बड़े front tire को मिल जाएंगे और यहां से आप tire के profile को देख सकते हैं और right side से आप ट्रेक्टर को देख सकते हैं काफी खुब्सूरत दिखाई देता है चलिए ट्रेक्टर को स्टार्ट करके आपको इसका आवाज सुनाते हैं और इसका इस्टेनिम रिस्पॉंस भी द कि अपने हिसाब से कम हो जाता है कि इसमें काफी एडवांस फिचर दिया हुआ है आपको चलाते समय ही समझ आएगा और यह रहा इसका इस्टेनिंग रिस्पॉंस इसके टायर के कटिंग को आप यह देख सकते हैं कुछ इतना इसमें होता है और यह पिर्पू कारों की तरह ही चाबी से बंग होता है जो कि काफी अच्छी बात है तो इतना कुछ स्पेसिफिकेशन और फीचर देखने को मिल जाता है आपको मेंदरा अर्जुन नोवाच छे सो पच्छपन डियाई में अगर आपके मन में स्टेक्टर से डिट कोई भी डावट या कुछ कोश्चन होता हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं सुजाब द